हेलो दोस्तों क्या आप जानते हैं कि KGF2 को सफल बनाने वाले एक्टरों कफी नहीं तो आईए हम जानते हैं कि कौन अस्टार कितना KGF2 से रकामस हो चुका है पहले हम बात करते हैं इस मुवी के हिरोईन यानी एक्टरेस सिरीनी इधी का जी हाँ गाइज वही एटिट्यूट गर्ल जो अपना एटिट्यूट रोकी भाई को भी दिखा चुकी थी लेकिन बाद में पता चलता है कि रोकी भाई भी क्या चीज है जो इस मुवी में रिना देशाई का रोल निभाई हैं उन्होंने इस मुवी के लिए तीन करों रोपया चार्ज की हैं अब हम सेकेंड नमर पर बात करते हैं परकास राज का जो इस मुवी में एड़वोकेट का किरदार निभाते हुए नजरा हैं जिनका नाम भिजंद्र है जो इस मुवी का कुछ कहानिया बताते हुए नजरा हैं उन्होंने इस मुवी के लिए तीन लाख रोपया चार्ज की हैं जिनका इस मुवी में काफी रोपदार करेक्टर हैं उन्होंने इस मुवी के लिए असी लाख रोपया चार्ज की हैं लेकिन केजी अफ टू के लिए उन्होंने काफी बड़े हैं एमाउंट पसूले हैं, जो 15 करों रुपया हैं। जी हाँ गाइज, केजी अफ वन में काफी पॉपुलरेटी मिलने के बाद केजी अफ टू में उन्होंने 15 करों रुपया चार्ज किये हैं। अब हम पाचवे नमर की बात करते हैं, इस मुवी के सबसे बड़े बिलेन की, जिनका दासत इस मुवी में सबसे बड़कर दिखाई गई हैं। जो इस करेक्टर के लिए बॉलीगूड का सुपर अश्टार संजाय दर्थ को छुना गया है। अब हम छटवे नमर की बात करते हैं इस मुवी के छीप मनिष्टर रवीना टंडन की, जो इस मुवी में रामिका सेन का किरदार निभाई है। उन्होंने पाट टू में पूरे केजियफ को ही हिला डाला। इस मुवी में उनका गजब का रवाब दिखा। उन्होंने इस मुवी के लिए लगभग एक से गुदो करोन रुपया चार्ज कर चुकी है। अब हम बात करते हैं सातवे नमर की, इस मुवी के सुपर अस्टार हीरो यस्की, जो इस मुवी में रौकी भाई का किरदार निभाई है। उनको पूरे दुनिया जितने का खुआप था, लेकिन इस मुवी में उन्होंने पूरे दुनिया जितते हुए दिखाई दिये। लेकिन उन्होंने इस मुवी इस देश में अपना बैपार फ़लाए हैं, वो तो केजियो थर्ड में ही पता चलेगा। इस मुवी के लिए उन्होंने 25 करोन रूपया चार्च किया है ऐसे ही अमेजिंग निव वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक, सेयर, सस्क्राइब, कमेंट जरूर करें थांक्यू